Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए इसमें हम कवर करेंगे 10 स्टॉक, जिसमें Wipro, UltraTechCement, HDFC Life, ONGC, NTPC, Coal India, Power Grid, Titan, Dabur, Indian Oil जैसी कंपनीज हैं। कोशिश करेंगे यहाँ पे इन सब का टेक्निकल और फंडामेंटल बेसिस पे कवर करने के छोटे से वीडियो में। ऑलरेडी सीरीज स्टार्टेड है, टॉप के 20 स्टॉक्स कवर कर चुके हैं, उनको आप देख सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनके लिए लिंक्स दिए हुए हैं, क्या कहाँ पे मजबूती दिख रही है, कहाँ पे अभी कमजोरी बनी हुई है, ताकि आप आगे का जो है प्लान कर सकें। इसीलिए मैं आपको पूरे के पूरे यहाँ पे स्टॉक स्कैनिंग की ये सीरीज स्टार्ट कर रखी है। सीधे लेके चलता हूँ आपको डिटेल में इन स्टॉक्स के ऊपर। और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ में technical analysis अगर आपको स्क्रैच से सीखनी है तो आप membership ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। अमेरिकन मार्केट, ग्लोबल फैक्टर्स जो है कोरोना में थोड़ा कमी की वजह से यहाँ पे पॉजिटिविटी जरूर दिखा रहे हैं। आप देखिए क्लियरली यहाँ पे अमेरिकन मार्केट पिछले हाई के लेवल पे आ सकती है, लेकिन आगे आने वाले टाइम पे कुछ भी हो सकता है। इसीलिए अगर आप कहीं पे भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अपने स्टॉप लॉसेस का डिफेंस जरूर रखें, चाहे कोई भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट सोच रहे हो या फिर शॉर्ट टर्म। Wipro से स्टार्ट करेंगे। Wipro आईटी सेक्टर की एक बड़ी कंपनी एक सौ सत्तासी के प्राइस पे ट्रेड कर रही है, 1 लाख करोड़ से ऊपर का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, 4% के आसपास की सेल्स ग्रोथ है। क्या कुछ मजबूती इसमें देखने को मिल रही है, सीधे लेके चलते हैं चार्ट्स पे। आवरली चार्ट्स की अभी हम बात करते हैं। Wipro का शेयर पॉजिटिविटी जरूर दिखा रहा है, लेकिन फिलहाल 200 आवर्स के सिंपल मूविंग एवरेज का स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन इसको नीचे धकेल रहा है। जरा देखिए, यहाँ बॉटम पॉइंट बना था 150 160 के लेवल पे, मजबूती जरूर दिखी, हाई बना। हाई बनने के बाद धीरे धीरे आप देखिए कैसे तेजी देखने को मिली और करेक्शन होने के बाद एक नया हाई बना है। ये नया हाई यहाँ पे इस लेवल पे बना है, अच्छी बात है। फिर से करेक्शन हुआ, उसके बाद फिर सिमिलर काइंड ऑफ हाई फिर से ये रेंज में गया और नया हाई नहीं बना पाया, उसके बाद नीचे धकेल दिया गया। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो ये नया लो इसने बनाया है वो थोड़ा सा ऊपर ही था पॉजिटिविटी। लेकिन अभी मेरा ये मानना है कि शेयर में ये जो पर्टिकुलर करेक्टिव फेज चल रहा है ये रिजॉल्व होना जरूरी है, यानी कि 193 का रिजॉल्व होना जरूरी है। साथ के साथ 180 के आसपास का आपको स्टॉप लॉस भी रेडी हो जाएगा, लेकिन अपर साइड रिकवरी जरूरी है। और सबसे इंपॉर्टेंट लेवल 200 का रहने वाला है और ये लेवल बनती है, आपको एक नया हाई इसमें देखने को मिलेगा। लेकिन मैं फिर से ये कहूँगा कि अगर अभी के टाइम पे आप किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हो तो बिना स्टॉप लॉस के बिल्कुल भी मत जाइए, क्योंकि मार्केट कभी भी किधर भी टर्न ले सकता है। अगर आप पॉजिटिव जो है एक्सपेक्ट कर रहे हो तो वर्स्ट के लिए भी प्रिपेयर रहे। तो देखिए, इसीलिए मैं आपको स्टॉप लॉस हमेशा कहता हूं कि स्टॉप लॉस किसी भी टाइम की इन्वेस्टमेंट के लिए पॉजिटिविटी जरूर है, हायर हाई की सीरीज जरूर दिख रही है, बट अभी ये लेवल जो है 200 आवर्स का सिंपल मूविंग एवरेज काफी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। Wipro के बाद अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं जो हमारे पास है UltraTechCement. जरा देखते हैं UltraTechCement किस पोजीशन पे यहाँ पे है। अगर आप सीमेंट की दुनिया की बात करोगे तो अल्ट्राटेक एक बड़ा नाम आता है। UltraTechCement देखिए 1 लाख करोड़ के आसपास का market capitalisation, profit growth, sales growth देखिए 12% के आसपास, प्रॉफिट ग्रोथ तो अभी माइनस में चल रहा है क्योंकि almost flat kind of profit ये कमा रहा है। 3500 के आसपास का प्राइस है। अगर मैं UltraTechCement के टेक्निकल्स को देखूं तो क्या कुछ मजबूती इसमें दिख रही है, वो इंपॉर्टेंट होता है। UltraTechCement मजबूती दिखे या न दिखे, देखिए ट्रेंड रिवर्सल के साइन मजबूती जरूर दिखने लग गई है। यही चीज़ हम आपको बार बार ये समझा रहे हैं कि ट्रेंड रिवर्सल काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वो आपको इग्नोर नहीं करना। देखिए बॉटम जब बना था, बॉटम बनने के बाद आप देखिए किस तरीके से यहाँ पे डबल बॉटम बना, लेकिन फिर से जब तेजी आई तो हाई लो तो वही रहा लेकिन हाई पार नहीं हो पाया। अब आप यहाँ पे देख सकते हो धीरे धीरे करके ये ब्रेकआउट हुआ, ये ब्रेकआउट काफ़ी इंपॉर्टेंट था। उसके बाद ये वाला अभी करंट लेवल जहाँ पे ये खड़ा है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है इसके लिए। तो ये प्रॉपर करेक्टिव यहाँ पे 3600 3700 का लेवल पार होती ही काफ़ी इंपॉर्टेंट एंट्री, क्योंकि नया हाई यहाँ पे तैयार हो जाएगा और अगला करेक्शन फिर आपके लिए एंट्री का मौका हो सकता है। और वो जो करेक्शन आएगा वो आपके लिए एक मुझे लगता है कि जो स्टॉप लॉस दे के जाएगा। फिलहाल अगर आप यहाँ पे इसके हाई के बाद एंट्री करने की सोच रहे हो तो फिर आपका स्टॉप लॉस ये 3470 का होना चाहिए। ये ध्यान दें, स्टॉप लॉस के बिना मार्केट में एंटर बिल्कुल भी ना करें। हम अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं जो कि हमारे पास है HDFC Life insurance company. HDFC Life बहुत बार हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। HDFC Life बढ़िया कंपनी, मार्केट लीडर है, लेकिन अगर आप फंडामेंटल देखोगे तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है। हर कोई अगर आपको इंश्योरेंस सेक्टर का कोई शेयर लाइफ इंश्योरेंस का रखना चाहते हो तो HDFC Life एक बढ़िया ऑप्शन है आपके लिए। लेकिन बात यही आती है क्या पॉजिटिविटी दिख रही है? डेफिनेटली इसकी पॉजिटिविटी आ चुकी है और बहुत पहले से ही आ चुकी है, जब हम यहाँ पे हमें हायर हाई बनता हुआ नजर आया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट। लेकिन अभी भी गाड़ी छूटी नहीं है। अगले करेक्शन है, देखिए हायर हाई की सीरीज बनी थी और ये करेक्टिव रिजॉल्व होती है जो कि यहाँ पे रिजॉल्व हुआ था 448 पे। हमारे पास स्टॉप लॉस 408 का था। फिर अगर और स्टॉप लॉस को थोड़ा शॉर्ट करेंगे तो ये हमारे पास दो स्टॉप लॉसेस थे। फिर एंट्री के बाद अभी बहुत ही क्रिटिकल पोजीशन पे ये धीरे धीरे ये लेवल भी इसने ब्रेकआउट किया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है HDFC Life के लिए। HDFC Life अगर आप आने वाले टाइम पे एंटर करना चाहते हो, क्योंकि जिस तरीके से मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ जो हमारे इंपल्स यहाँ पे बनी थी, ये फर्स्ट इंपल्स और ये ऑलमोस्ट करेक्टिव के बाद ये इंपल्स स्टार्ट हुई है, तो अगला करेक्शन जो भी है वो एंट्री का आपके लिए मौका हो सकता है। लेकिन करेक्शन रिजॉल्व होने का इंतजार और बॉटम पे आपका स्टॉप लॉस रेडी होना चाहिए। स्टॉप लॉस के बिना एंट्री बिल्कुल टफ। अब देखिए ONGC की तरफ चलते हैं, क्या कुछ दिख रहा है ONGC। जब भी बात आती है ऑयल नेचुरल गैस, ONGC का नाम यहाँ पे सबसे आगे आता है। एक लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, डेट कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा है, इस चीज़ को ध्यान दें। प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ है, डिविडेंड भी देता है, लेकिन डेट बहुत है। छिहत्तर का प्राइस अभी चल रहा है, बट अभी हम देखते हैं टेक्निकल पे क्या मजबूती दिख रही है या नहीं दिख रही है ONGC के शेयर में। ONGC को लेके चलते हैं सीधे कटघरे में। ये देखिए, अगर मैं बात करूं ONGC, जिस तरीके से 13 मार्च को लो बनाया था उसके बाद दोबारा इसने लो बनाया ही नहीं। 13 मार्च को ये पचास रुपए के आसपास आ गया था और उसके बाद अगर आप देखें यहाँ पे ये दूसरा लो बना, दूसरे लो के बाद अब अगर आप देखें ये हाई भी बन चुका था। अब जो करेक्शन ये बना, ये देखिए ये करेक्टिव एक्शन जैसे ही बना, ये सब बहुत ही बढ़िया मौके थे। धीरे धीरे जैसे ये करेक्टिव ऑलमोस्ट रिजॉल्व हुआ था, अब देख सकते हो आप बिल्कुल बॉटम पॉइंट कई देर तक बना, ये रेंज ब्रेकआउट ऑलमोस्ट यहाँ पे हुई है, यानी कि छियासठ के आसपास बढ़िया मौका था, आपके पास स्टॉप लॉस रेडी था 60 के आसपास का। उसके बाद ये करेक्टिव्स, ये दोबारा मौका आया और उसके बाद धीरे धीरे पॉजिटिविटी जरूर देखने को मिल रही है। फिलहाल जिस रेंज में ये ट्रेड कर रहा है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रेंज इसके लिए है। ये रेंज ब्रेकआउट होता है तो आपके पास स्टॉप लॉस नीचे तैयार रहता है। तो अगर आप किसी भी शेयर को, कई लोग कह रहे हैं कि कौन से शेयर को खरीदें, खरीदें या नहीं खरीदें, मैं यही कहूंगा कि स्टॉक स्पेसिफिक जाइए, स्टॉक में देखिए क्या हो रहा है। निफ्टी में तो आप भी देख ही रही हो, देख ही रहे हो, लेकिन स्टॉक में भी जाके देखें कि वहाँ क्या स्थिति बनी हुई है। चलते हैं अगले शेयर की तरफ जो हमारे पास है NTPC। NTPC अगेन सरकारी कंपनी NTPC, यहाँ पे क्या कुछ चल रहा है, 95 का प्राइस, ऑलमोस्ट 95,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, डेट बहुत है कंपनी के ऊपर, लेकिन अभी क्या स्थिति बनी हुई है जरा उस चीज को देखते हैं। देखिए NTPC, NTPC पे अगर नजर डालें तो देखिए कब से यहाँ पे तेजी देखने को मिल गई थी। ये तेजी यहाँ पे अप्रैल 7 के बाद ही आपको हायर हाई की फॉर्मेशन आपको देखने को मिल गई थी। ये देखिए बिल्कुल लो बनाया, लो बनाने से पहले आप देख सकते हो कि हाई लो और ये नया हाई ऑलरेडी हमको मिल गया था, फिर करेक्टिव आया और हायर लो बना। ये, ये मेन पॉइंट 85 का इसका एंट्री का पॉइंट था with a stop loss of 79.80। यही चीज़ आप देखिए धीरे धीरे करके करेक्टिव बनते गए, एंट्री मिलती गई और अभी ये काफ़ी तेज़ी से काफ़ी तेज़ी से भागने लग गया। यानी कि अगर देखें यहाँ पे अप्रैल 7 और 8 के आसपास ये करेक्टिव जैसे ही रिजॉल्व हुआ, रिजॉल्व यहीं पे हो गया था, लेकिन और कंफर्मेशन के लिए यहाँ पे 85 का एंट्री लेवल बहुत ही बढ़िया, और फिर से ये पुल बैक होकर इस लेवल पे आया जो ये ब्रेकआउट हुआ था, और भी बढ़िया मौका। तो कहीं ना कहीं आप देखो कि ट्रेंड रिवर्सल हर जगह पे हर स्टॉक में इंपॉर्टेंट फैक्टर साबित हो रहा है। आप चलते हैं अगले स्टॉक की तरफ जो हमारे पास है Coal India. Coal India की तो बात ही कुछ और है, मार्केट में मोनोपोली वाला शेयर है Coal India, मार्केट लीडर है। देखिए 90,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, 148 का प्राइस, डेट की बात करें तो 1800 करोड़ का डेट है, डिविडेंड एंड ऑल सब चीज़ में बेहतरीन स्टॉक है। लेकिन क्या ट्रेंड रिवर्सल दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, या पहले ही दिख गया था? Coal India की हमने जब बात करी थी आई थिंक 130 का वो लेवल था जो काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल हमने यहाँ पे शेयर किया था और वो लेवल पार करना जरूरी था। लेकिन अब देखते हैं कहाँ पे स्टेट ये पोजीशन करता है। आप देख सकते हो यहाँ पे तीनों स्टॉक्स में किस तरीके से ये बॉटम बना। बॉटम बनने के बाद ये लेवल हमें एक नया हाई बनाने की कोशिश कर रहा था, यानी कि 130 की ये रेंज थी। ये लेवल पार करना इंपॉर्टेंट था। जैसे ही हायर लो के बाद हायर हाई बना, बहुत ही अच्छा। लेकिन अगला करेक्शन, वो मौका आपको ये मिला था। अगला करेक्शन रिजॉल्व होते ही एंट्री का मौका with a stop loss of 131। ये देखिए आप, फिर से जब ये रेंज ब्रेकआउट हुई तो और भी बेहतरीन मौका। धीरे धीरे देखिए रेंज ब्रेकआउट, रेंज कॉन्ट्रैक्ट होती है, ब्रेकआउट होती है, उसके बाद ये ब्रेकआउट होके अब नई रेंज में जा चुका है, यानी कि 150 से 140 की ये रेंज जो है चल रही है। अब देखिए, अब ये रेंज ब्रेकआउट होगी अगर आपके पास यहाँ पे, तो फिर आपके स्टॉप लॉस आप जाते रहेंगे ताकि आप प्रॉफिट भी, अगर मार्केट गिरती है तो आप टाइम पे प्रॉफिट भी निकाल पाए, इसलिए स्टॉप लॉसेस को बढ़ाते रहना साथ के साथ। अब अगले स्टॉक की तरफ चलते हैं जो हमारे पास है यहाँ पे Coal India के बाद Power Grid की बात करते हैं। Power Grid अगेन मतलब कि सरकार की एक जबरदस्त कंपनी है, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है Power Grid. 28% का प्रॉफिट ग्रोथ देखिए, बड़ी कंपनी, 87,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, 167 का प्राइस, सेल्स ग्रोथ देखिए 19%, नो डाउट कंपनी बहुत ही जबरदस्त है। बट बात करते हैं हम यहाँ पे Power Grid की डिटेल की। देखिए Power Grid Power Grid को देखते हैं कहाँ पे स्टैंड करता है फंड। Power Grid की अगर मैं बात करूँ तो धीरे धीरे बेसिंग बनने के बाद पॉजिटिविटी जरूर देखने को मिल रही है। इंपॉर्टेंट लेवल का ब्रेकआउट यहाँ पे हुआ है, ये देखिए आप, बिल्कुल बॉटम पॉइंट जो बना था 140 के आसपास का हाई बना, फिर से नीचे आया, हायर हाई फिर बना, लेकिन अब देखिए धीरे धीरे ये बेस बनता रहा और बेस का जो रेंज है वो ऊपर बढ़ता रहा और इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेकआउट ये कर चुका है। 160 का ये लेवल ब्रेकआउट करके कंसोलिडेशन करके नीचे आया और मुझे लगता है कि ये करेक्टिव रिजॉल्व होते फिर आपके पास एंट्री का मौका। और स्टॉप लॉस डीप, ये डीप है देखिए, और छोटे स्टॉप लॉस आप रखना चाहते हो तो कि सब स्टॉप लॉसेस का काम करेंगे। फिलहाल रेंज ब्रेकआउट ये कर चुका है यहाँ पे। देखिए technical analysis काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है entry, stop loss, exit identify करने में, और इसी तरीके से हम यहाँ पे हमने सीरीज ऑलरेडी स्टार्ट करके यहाँ पे लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं और अपने प्रैक्टिस इस तरीके से शेयर करते रहते हैं, और आप भी ज्वाइन कर सकते हो membership आपने खुद के स्टॉप लॉस, अपने खुद की एंट्री एग्जिट आइडेंटिफाई करने के लिए, ताकि आपकी लर्निंग आपके काम आए पैसा कमाने में। तो ज्वाइन कर सकते हो membership, प्रैक्टिस करने हैं, लर्निंग करने हैं, कोई टिप आपको प्रोवाइड नहीं की जाती, ओनली प्रैक्टिस एंड लर्निंग। अब चलते हैं अगले स्टॉक की तरफ जो हमारे पास था Power Grid के बाद टाइटन, डाबर और इंडियन ऑयल। हमारे पास तीन शेयर्स और कवर करने के लिए रह गए हैं। टाइटन, टाइटन की बात करें तो टाइटन एक बड़ा शेयर है, नामी शेयर है, 86,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, 975 का प्राइस, जबरदस्त प्रॉफिट ग्रोथ, जबरदस्त सेल्स ग्रोथ, लेकिन करंट सिचुएशन कहाँ पे है वो देखते हैं कि कहाँ पे ये स्टैंड अभी करता है टाइटन। अब जिन स्टॉक्स में ट्रेंड रिवर्सल ऑलरेडी दिख रहा था आप उनसे भी सीख सकते हो कि क्या कुछ हुआ था, किस तरीके से ट्रेंड रिवर्स हो रहा है, चेंज हो रहा है, क्योंकि बहुत जगह पे अभी भी वीकनेस मौजूद है। देखिए 750 के लेवल पे गया था और 750 पे लेवल पे जाने के बाद हाई बनाया जरूर, लेकिन ये रेंज में काफ़ी टाइम ट्रेड हुआ। ये रेंज देखिए बिल्कुल रेंज धीरे धीरे कम हुई और ये रेंज ब्रेकआउट हुआ है 955 के लेवल पे। अब जाके ये देखिए उसी रेंज में अभी भी ये मेजरली 200 आवर्स का सिंपल मूविंग एवरेज आपका जो है स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा है और ये अगली रेंज जिसमें ये ट्रेड कर रहा है ये पार होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपकी डेट में। आपका स्टॉप लॉस ये बॉटम पॉइंट 915 रहेगा। उसके बाद देखिए जैसे कि आपने इस रेंज ब्रेकआउट पे काम किया होगा तो स्टॉप लॉस बिल्कुल बॉटम पॉइंट इन पे लगाया होगा 855 के आसपास। उसी तरीके से अभी अपर रेंज जब ब्रेकआउट होगी तो आपके पास ये जो ये आपका स्टॉप लॉस रहने वाला है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है चीज़ की देखना कि स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना है, स्टॉप लॉस कैसे लगाना है। अब चलते हैं अगले यानी कि डाबर के ऊपर चलते हैं। डाबर एफएमसीजी का शेयर है, इसमें ऑलरेडी आपको तेजी देखने को मिली थी और वहाँ पे हम बार बार जब एफएमसीजी की बात करते हैं तो ये डिफेंसिव रिसेशन प्रूफ शेयर्स हम इनको कहते हैं। देखिए ऑलमोस्ट 490 के आसपास ही आ चुका है। अब फिलहाल देखते हैं कि 490 के आसपास इतना स्ट्रॉन्ग डाबर का शेयर जो है वो क्या स्थिति अभी दिखा रहा है, कब इसमें ट्रेंड रिवर्सल हुआ था। ये देखिए आप डाबर के शेयर में जिसमें ट्रेंड रिवर्स हो चुका है आप उसमें ऑलरेडी देख सकते हो कि क्या पहले स्थिति बनी हुई थी। अगर यहाँ पे देखूं मैं 19 से 23 मार्च को ये जंप था, लेकिन ये जंप एंट्री के लिए नहीं था। जो असली एंट्री का मौका था वो इन लेवल्स के जो देखिए पहला मेजर ये ब्रेकआउट हुआ, लेकिन यहाँ पे भी आप देखोगे कि अभी हाई पार नहीं हुआ, हाई ऑलमोस्ट पार हुआ है इन लेवल्स के बाद। ये चीज़, ये लेवल जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल थे, हाई बना है और सबसे अच्छा पॉइंट तो ये 470 का था जब ये कंप्लीट आपको नया हाई बनने की कोशिश हुई और आपका स्टॉप लॉस 424 का। डाबर के शेयर में आप देखिए तेजी आई, 500 के लेवल पर गया, फिलहाल इस रेंज में ट्रेड कर रहा है। अभी भी देखिए एक पर्टिकुलर रेंज में ये ट्रेड कर रहा है और रेंज के आसपास 50 EMA आवरली के आसपास ये अभी सपोर्ट ले रहा है। तो रेंज आपका अब धीरे धीरे ये करेक्टिव एक्शन जो बन रहा है ये ब्रेकआउट होना इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं अगले स्टॉक की तरफ जो हमारे पास है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन। देखिए पूरे के पूरे 10 स्टॉक यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं और कोशिश कर रहा हूँ कि मैक्सिमम शेयर आपके लिए कवर की जाए। अस्सी हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, 86 का प्राइस है, profit growth, sales growth, dividend वाला ये शेयर है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन। और यहाँ पे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन को अगर मैं देखूं, ये देखिए अब आप इसमें क्या स्थिति बन रही है आवरली पे। देखिए इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन अभी भी इतनी तेजी नहीं है जितनी बाकी में है, बट स्टिल एक मेजर हर्डल जो है ये धीरे धीरे पार करते जा रहा है। पिछहत्तर के लेवल पे था, हाई बना, हाई बनने के बाद देखिए हायर लो बना और फिर से मजबूती इसमें आ गई और ये बॉटम प्रीवियस हाई है जो ऑलमोस्ट सपोर्ट का काम कर रहा है। देखिए मजबूती आ गई और ये अब फिर से अगली रेंज में ट्रेड कर रहा है। देखिए नेक्स्ट रेंज में ट्रेड कर रहा है और जिस रेंज में अभी ऑलमोस्ट ब्रेकआउट के लेवल पे है 86 का। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। यहाँ पे हमने 10 शेयर्स कवर किए, उससे पहले ऑलरेडी 20 शेयर मैं कवर कर चुका हूँ जिनके डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जिनके लिंक होंगे। रिलायंस से लेके अब तक हमने इंडियन ऑयल तक सारे शेयर कवर कर चुका हूं यहाँ पे पूरे के पूरे, और कोशिश करूंगा मैक्सिमम शेयर्स आपके सामने कवर करने की, ताकि आप भी यहाँ पे देखें कि कहाँ पे ट्रेंड रिवर्स हो पा रहा है, कहाँ पे नहीं, और अपने टाइम पे भी जिस शेयर को खरीदना चाहते हैं उसकी स्थिति करंट में क्या है उसको जरूर एनालाइज करें, तभी इन्वेस्ट करें। और साथ के साथ मुझे लगता है कि विदाउट स्टॉप लॉस आपको इस ऐसी मार्केट में जाना, थोड़ा सा डीप रख सकते हो स्टॉप लॉस, लेकिन जरूर स्टॉप लॉस लगाए कि हाँ क्या कुछ हो रहा है वहाँ पे। चलिए वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। technical analysis अगर आप सीखना चाहते हो तो आप membership ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.